Hello guys, date है आज की ट्वेंटी सिक्स May और आज भी हम डिस्कस करेंगे The Hindu और इंडियन एक्सप्रेस की Vocabs. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर कोई भी सुझाव या क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और इस वीडियो की PDF भी आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल GS UNIT पे मिल जाएगी, तो जाके ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। चलिए शुरू करते हैं हम एक क्वेश्चन से जो कि हमारे पिछले वीडियो से रिलेटेड। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास, what is the meaning of cordoned? What is the meaning of cordoned? ये हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। चार ऑप्शन है आपके पास, आपको आंसर देना है, आप आंसर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। चलिए देखते हैं हम आज के वर्ड्स क्या है हमारे पास। तो पहला वर्ड है हमारे पास रिलक्टेंस। पहला वर्ड है रिलक्टेंस, जिसका मीनिंग है अनविलिंगनेस और डिसइंक्लिनेशन टू do something, यानी अनैच्छिक। हिंदी में बोला जाए तो अनैच्छिक मतलब बिना इच्छा के या फिर इच्छा नहीं होना। जैसे एग्जांपल देख लेते हैं, in a possible sign of reluctance among passengers to travel in the times of COVID nineteen, occupancy was spare with just twenty five to fifty percent seats filled. इसका मतलब क्या है, जो एयर पैसेंजर्स हैं वो एक ऐच्छिक नहीं है या इच्छा नहीं जता रहे हैं ट्रेवल करने की, किस लिए? क्योंकि कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो जिसके कारण पच्चीस से पचास परसेंट सीट्स खाली जा रही हैं। ओके, तो अगला हम वर्ड देख लेते हैं क्या हमारे पास, डेलिबरेशंस। अगला वर्ड है डेलिबरेशन। इसका मतलब क्या है, लॉन्ग एंड केयरफुल कंसिडरेशन और डिस्कशन, लंबे समय तक चलने वाला डिस्कशन है ये, किसका, डेलिबरेशन का मतलब। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। Deliberations are continuing on a daily basis between military commanders of India and China on the ground to resolve the situation along the line of actual control. इसका मतलब क्या है, जो इंडिया और चाइना के जो मिलिट्री के कमांडर्स हैं उनके बीच बहुत समय से डिस्कशन चल रहे हैं, किसके लिए, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, कंट्रोल में जो सिचुएशन है उसको सॉल्व करने के लिए। ठीक है, अगला हम वर्ड देख लेते हैं क्या है हमारे पास। अगला वर्ड है ऑप्टिमिस्टिक। अगला वर्ड है ऑप्टिमिस्टिक। इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग है hopeful and confident about future. Okay, hopeful and confident about future. इसको हिंदी में क्या कहते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं आशावादी, है ना। इसका मतलब है होपफुल। एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। Mister Pradhan was also optimistic that price stabilization was likely as more and more countries were trying to restart economic activities after lengthy lockdown due to COVID nineteen pandemics. इसका मीनिंग क्या है, मिस्टर प्रधान है वो आशा जता रहे हैं या होप पता जता रहे हैं प्राइस स्टेबलाइजेशन को लेकर, क्योंकि बहुत सी कंट्रीज इसको यूज करने वाली हैं प्राइस स्टेबलाइजेशन का अपनी इकोनॉमीज को वापस से बूस्ट करने के लिए।
अगला वर्ड देख लेते हैं। अगला वर्ड क्या है हमारे पास? अगला वर्ड है ग्रीवेंस। अगला वर्ड है ग्रीवेंस। इसका मीनिंग क्या है? A real or imagined cause for complaint, specially unfair treatment. किसी भी अन्याय के खिलाफ कंप्लेंट रजिस्टर करवाना, उसको क्या कहते हैं हम? ग्रीवेंस। इसका एग्जांपल देख लेते हैं। The major grievance was that they did not have accessible reading material. ये जो है, ये एग्जांपल रिलेटेड है किससे? जो डीयू ने अभी अभी फैसला लिया है ऑनलाइन एग्जाम करवाने का, ओपन बुक एग्जाम करवाने का। तो इसमें ये कहा जा रहा है कि जो, जो लोग देख नहीं सकते हैं, ओके, जो डिसेबल पर्सन है, तो उनके लिए, उनके लिए ये अनजस्टिस है, ये इनजस्टिस है, तो उसके खिलाफ कंप्लेंट करना, ये है ग्रीवेंस का मतलब। तो अगला हम वर्ड देख लेते हैं क्या है हमारे पास। अगला वर्ड है बार्ब्स। अगला वर्ड है बार्ब। इसका मीनिंग क्या है? वेरी स्ट्रॉन्ग इंसल्ट और क्रिटिसिज्म, बहुत ही, अ, बेइज्जती या क्रिटिसिज्म या निंदा। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। आप, अ, BJP trade barbs over mishandling of epidemics. आप और बीजेपी एक दूसरे पर, एक दूसरे की निंदा कर रहे हैं, किस लिए? क्योंकि वो लोग जो एपिडेमिक है, कोविड नाइन्टीन है, उसको हैंडल नहीं कर पा रहे हैं अच्छे से। तो ये था बाप का मतलब। अगला हम देखते हैं, अगला है हर्ल्ड। अगला वर्ड है हर्ल्ड। इसका मीनिंग क्या है? मीनिंग है थ्रो और impel someone or something with great force. कुछ फेंकना या कुछ आरोप लगाना। ओके, तो हर्ल्ड का मतलब क्या है? कुछ फेंकना या कुछ आरोप लगाना किसी पर। एग्जाम्पल देखते हैं। The BJP and Aam Aadmi Party on Monday hurled accusations at one another over handling of COVID-19 outbreak. Hurled का यहाँ मतलब क्या है? जो बीजेपी है और आप है वो एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं क्योंकि वो हैंडल नहीं कर पा रहे हैं दिल्ली में बढ़ते हुए कोविड नाइन्टीन के केसेस को। अगला देख लेते हैं हम। अगला वर्ड है अनहिंडर्ड। अगला वर्ड है हमारे पास अनहिंडर्ड। इसका मीनिंग क्या है? नॉट हिंडर्ड और ऑब्स्ट्रक्टेड, मतलब रुकावट आना। अनहिंडर्ड का मतलब है रुकावट आना। तो इसका एग्जांपल देख लेते हैं। Nodal officer to ensure unhindered supply of essential services and medicine to people who have tested positive for COVID nineteen and are under home isolation. जो भी पर्सन है जो कोविड नाइन्टीन में पॉजिटिव टेस्ट हुआ है या फिर कोई होम आइसोलेशन पे है, तो नोडल ऑफिसर का फर्ज ये है कि उनको इंश्योर करना है कि सप्लाई है जो मास्क की या पीपीई किट या जो भी एसेंशियल सर्विसेज हैं, ओके, उनको वो बाधा ना बने उनके इस होम आइसोलेशन या इनको संभालने के लिए। ओके, तो अनहिंडर्ड का मतलब क्या है? बाधा नहीं आना।
है ना, स्मूथली किसी काम को होना। अगला वर्ड देख लेते हैं, अगला वर्ड है स्टबल। अगला वर्ड है हमारे पास स्टबल। ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा। इसका मीनिंग देख लेते हैं, the cut stalks of cereal plants left sticking out of the ground after the grain is harvested. जब भी गेहूँ या चावल, जब भी ग्रेन को हार्वेस्ट किया जाता है, उसके बाद जो उसमें हार्वेस्ट करते टाइम क्या होता है, ऊपर की ये जैसे ये फसल है, ये काट लिया जाता है इतना ऊपर का जो काम का होता है, गेहूँ से गेहूँ बन जाता है ऊपर के सीड से और इससे भूसा बन जाता है। बट ये जो बच जाता है ये ज़मीन में रहता है, आधा ज़मीन में रहता है और आधा ऊपर रहता है, तो इसको क्या कहते हैं हम, स्टबल। जिसको हटाने के लिए क्या करते हैं फार्मर्स, ज़्यादातर इसको जला देते हैं, जिसके कारण क्या होता है, पॉल्यूशन होता है। तो इसी के बारे में है। तो स्टबल मतलब क्या होता है, ये जो रिमेनिंग पार्ट होता है बचा हुआ ग्रेन्स को जब हार्वेस्ट करने के बाद, तो उसको क्या कहते हैं हम, स्टबल। इसका एग्जांपल है, there has been a spike in incident of stubble burning. Spike मतलब है अचानक से इंक्रीज होना। ओके, तो स्टबल बर्निंग के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। आगे देखते हैं हम अगला। अगला वर्ड है हमारे पास डैम्पन्स। अगला वर्ड है डैम्पन्स। इसका मीनिंग क्या है, मेक लेस स्ट्रॉन्ग और इंटेंस, मतलब किसी भी चीज़ को कम कर देना, किसी भी चीज़ का इफेक्ट कम कर देना। एग्जाम्पल देखते हैं, COVID nineteen dampens Eid celebration in the country. इसका मतलब क्या है, जो कोविड नाइन्टीन है वो क्या कर रहा है, अभी ईद थी कल, तो उसका जो सेलिब्रेशन है उसके कारण कम हो गया। नहीं तो अगर कोविड नाइन्टीन नहीं होता तो बहुत ही धूमधाम से ईद मनाई जाती, बट कोविड नाइन्टीन के कारण कम हो गया, लोग सड़कों पे ज़्यादा नहीं निकले और ना ही एक दूसरे से ज़्यादा मिले। तो ये था डेम्पन्स का मतलब। अगला वर्ड देखते हैं हम। अगला वर्ड है हमारे पास थ्रॉन्ग। अगला वर्ड है थ्रॉन्ग, जिसका मीनिंग क्या है, a large densely packed crowd of people और एनिमल। ओके, मतलब बहुत सारी भीड़ बहुत ही कम जगह में। एग्जाम्पल देख लेते हैं हम इसका। People would throng the mosque and the surrounding areas in thousands every Eid to off. हर ईद में लोग, बहुत सारे लोग मस्जिद के अंदर इकट्ठे होते थे और ईद मनाते थे। इसका मतलब ये है। ओके, अगला हम देखते हैं, अगला वर्ड क्या है हमारे पास। अगला वर्ड है जाइब। अगला वर्ड है हमारे पास जाइब। इसका मीनिंग क्या है, एन इंसल्टिंग और मॉकिंग रिमार्क और टॉन्ट, यानी ताना मारना। तो एग्जाम्पल देखते हैं, minister of state takes jibe at railway minister over train diversion. आपको पता है कुछ ट्रेन क्या हुए, डाइवर्ट हो गई अपने ओरिजिनल रूट से, तो उसके लिए minister of state railway minister पर मॉकरी कर रहे हैं या रिमार्क दे रहे हैं, अपना ताना मार रहे हैं एक तरीके से। ओके, अगला हम वर्ड देखते हैं क्या हमारे पास। अगला वर्ड है लेजिटिमेट। अगला वर्ड है लेजिटिमेट। इसका मीनिंग क्या है, able to defend with logic और जस्टिफिकेशन और वैलिड, यानी वैलिड रीजन। लेजिटिमेट मतलब वैलिडिटी, कोई भी चीज़ कितनी वैलिड है। एग्जाम्पल देखते हैं, access to emergency air travel in a large country is a legitimate expectation.
इसका मतलब क्या है? इमरजेंसी एयर ट्रेवल को एक्सेस करने के लिए एक किसी भी बड़ी कंट्री में ये एक एक्सपेक्टेशन है, वैलिड एक्सपेक्टेशन है, ऐसा होना ही था। एयर ट्रेवल इमरजेंसी बननी ही थी किसी भी इतनी बड़ी कंट्री में। And a targeted program run efficiently can meet that need. और इस इमरजेंसी को बनाए रखने के लिए, इस इमरजेंसी को टैकल करने के लिए एक एफिशिएंट प्रोग्राम चलाना पड़ेगा गवर्नमेंट को। तो ये था लेजिटिमेट का मतलब। अगला हम देखते हैं क्या है। अगला वर्ड है हमारे पास बंगल्ड। अगला वर्ड है हमारे पास बंगल्ड। इसका मीनिंग क्या है? Done very badly in a careless और स्टूपिड वे, कि किसी, किसी भी चीज़ को स्टूपिड तरीके से या खराब तरीके से करना। एग्जाम्पल है, the trajectory of fresh COVID nineteen cases shows that this was aggravated by the bungled, uh, bungled response to the concern of migrant labor, exposing thousands of workers and their communities to infections. इसका मतलब क्या है? जो अभी, अ, फ्रेश केसेस निकल रहे हैं कोविड नाइन्टीन के, वो कैस, किस कारण से इतना बढ़ चुके हैं? क्योंकि जो रिस्पॉन्स है गवर्नमेंट का माइग्रेंट लेबर के प्रति वो अच्छा नहीं रहा है, वो खराब था, इसीलिए इतने केसेस बढ़ रहे हैं। अगला वर्ड है हमारे पास कल्मिनेट। अगला वर्ड है कल्मिनेट। इसका मीनिंग क्या है? रीच अ क्लाइमेक्स और पॉइंट ऑफ हाईएस्ट डेवलपमेंट, यानी सबसे ऊँचे पॉइंट पे पहुँच जाना किसी भी चीज़ का या सबसे ऊँची सिचुएशन में पहुँच जाना। जैसे इसका एग्जांपल देखते हैं, weeks of violence culminated in the brutal murder of the magistrate. बहुत समय से, हफ्तों भर से वायलेंस चल रहा था, हिंसा चल रही थी, और वो अपने चरम पर कब पहुँची? जब मैजिस्ट्रेट का मर्डर हुआ। ओके, इसका मतलब कल्मिनेट का मतलब क्या है? किसी भी चीज़ का अपने चरम पे पहुँच जाना या फिर पीक पे पहुँच जाना। अगला वर्ड है हमारे पास टोट। अगला वर्ड है टोट। इसका मीनिंग क्या है? कैरी, वील्ड और convey something heavy and substantial. किसी भी चीज़ को कन्वे करना, किसी भी सब्सटेंशियल या हैवी चीज़ को। ओके, एग्जांपल देख लेते हैं हम। In its effort to tot up a ten percent of GDP. यहाँ पे टोट अप का मतलब क्या है? यहाँ पे मतलब है जो गवर्नमेंट ने दस परसेंट दिया है, ये क्या है? बहुत ही सब्सटेंशियल अमाउंट है। दस परसेंट जीडीपी का बहुत ही सब्सटेंशियल अमाउंट है, ये गवर्नमेंट ने दिया है किस लिए? Pushing credit to the banks के लिए, है ना, बैंक्स में क्रेडिट के लिए दिया है ये दस परसेंट जीडीपी का, ताकि लोग, ये दिया वैसे अलग अलग सेक्टर को है, बट लोग जब लोन लेंगे या लोग, लोगों के पास तक ये पैसा पहुंचेगा तो वो कहाँ जाएगा? इनडायरेक्टली बैंक में ही जाना है वो पैसा, है ना, या तो लोन लेंगे बैंक से या फिर डिपॉजिट करेंगे। तो ये क्या है? क्रेडिट को बढ़ावा देने के लिए ये गवर्नमेंट ने फैसला लिया था, इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए। अगला हम वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है हमारे पास रेकलेस। इसका मीनिंग क्या है? Marked by lack of proper caution और केयरलेस ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस, यानी बेबुनियाद। रेकलेस का मतलब है बेबुनियाद, बिना किसी मतलब के। Example, Reckless filing of criminal defamation cases against the press must end, यानी बेबुनियाद जो फाइलिंग होती है क्रिमिनल डिफेमेशन की प्रेस के ऊपर, वो बंद हो जानी चाहिए। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं तक था। जितने भी वर्ड्स आए हैं एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। तो हमने पढ़ा है टो, टोटे का मीनिंग, रेकलेस का meaning, bungled, culminate, jibe, legitimate, dampens, throng, unhindered, stubble, optimistic, grievances, barbs and hurl. तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। और कोई भी क्वेरी हो या कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आज के वीडियो का आंसर भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो की PDF भी आपको GS UNIT channel, हमारे टेलीग्राम के चैनल में मिल जाएगी, तो जाके एक बार चेक कर लीजिए। Okay, thank you, thank you for watching.